हजारी वाक के सदर परखंड इस्थित अमनारी गाउं में केरोसीन तेलवी स्पोर्ट से जहुलती सविता देवी जिनकी उम्र 35 साल और उसके बेटे आयू शर्मा जिसका उम्र 11 साल का है उसकी मौत हो गई वहीं दूसरा बेटा पवन कुमार का इलाज रांची के रिम्स में चल रहा है तेल विस्फोर्ट मामले में पुर्व में सरौली कला पाराडिह गाउं की सुष्मा देवी देवन्ती देवी समेत चार लोगों की मौत हो गई वहीं 15 लोग घायल हैं हजारी बाके सदर परखंड इस्थित अमनारी गाउं में बीते 15 फरवरी 2021 की शाम को जलते लैंप में केरोसीन तेल डालने के वाद विस्फोर्ट में परिवार के तीन लोग गंभी रूप से जुलस गए थे इसमें मा और दो बेटे सामिल थे सभी का इलाज रांची रिम्स में चल रहा था इस्थिती नाजुक होने पर आयूश शर्मा को देव कमल अस्पताल में भरती कराया गया जहां उसकी मौत हो गई रिम्स में इलाजरत सभीता देवी की मौत हो गई जबकि पुत्र पवन कुमार का इलाज रिम्स में चल रहा है आपको बता दें कि इससे पहले भी कई मामले सामने आ चुके हैं